Hello friends, welcome back to simplified craft. लाई हूँ आज मैं आपके लिए एक और नया डिज़ाइन। तो ये है स्लीव्स का डिज़ाइन। आप स्लीव्स पे आगे इस तरह से डिज़ाइन डाल सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही सिंपल सा डिज़ाइन है जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। यहाँ पे कपड़े के छोटे छोटे से पीसेस ले लिए हैं इस तरह से। जो बचे हुए पीसेस होते हैं उसी से आप ये डिज़ाइन बना सकते हैं। इसको आप इस तरह से डबल में फोल्ड करिए। एक बार फोल्ड किया है, अब दूसरी बार फोल्ड किया है। अब इसको हम इस तरह से तिकोनी शेप में कट करेंगे। ये देखिए इस तरह से बराबर बराबर में हमने इस तरह से तिकोनी शेप में इसको कट कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे इसको मैंने ट्रायंगल शेप में कट किया है। इसी तरह से बहुत सारे पीसेस हमने कट कर लेने हैं इस स्लीव को बनाने के लिए। तो जो भी छोटे छोटे से पीसेस आपके कपड़े के बचते हैं उससे आप इस तरह से बना सकते हैं। ये देखिए मैं एक और बना रही हूँ। इसी तरह से कपड़े को फोल्ड करेंगे हम, डबल बार फोल्ड करेंगे और फिर उसके बाद तिकोनी शेप में कट करते जाएंगे। ये देखिए यहाँ पे दो मैंने कट कर लिए हैं। इसी तरह से इसी कपड़े में से और भी निकल जाएंगे। बिल्कुल छोटे छोटे से पीसेस इसमें चाहिए, कपड़े के बहुत बड़े बड़े पीसेस की ज़रूरत ही नहीं है। जो बिल्कुल छोटे छोटे से पीस बचते हैं कपड़े के उसमें से आप ये डिज़ाइन बहुत ईजिली अपने स्लीव्स का बना सकते हैं और बहुत ही प्यारा भी लगता है। तो यहाँ पे मैं सारे जितने भी पीसेस हैं सब कट करके निकाल लेती हूँ पहले। अब हम स्लीव्स को यहाँ पे इस तरह से ओपन करके रख लेंगे। अब स्लीव्स के आगे इन तिकोनी शेप में ये जो हमने कट किए हैं पीसेस, इनको हमने इस तरह से रखना है। बिल्कुल थोड़ा सा कपड़ा जो है आधा इंच नीचे की ओर छोड़ देना है और आधा इंच कपड़ा नीचे छोड़ देना है स्लीव का, उसके ऊपर ये जो तिकोनी शेप में है इनको रखते जाना है। तो बराबर में इनको रख के फिर इनको सिलाई कर देना है। तो स्लीव्स का आपने आधा इंच कपड़ा जो है वो नीचे की ओर आगे की ओर छोड़ देना है। तो ये सारे पीसेस मैंने कट कर लिए हैं, बहुत सारे पीसेस कट करके निकाल दिए हैं। तो ये एक स्लीव जो है मैंने बना के रेडी कर ली हुई है। ये देखिए इस तरह से इसकी जो फ्रंट है वो इस तरह से दिखेगा, पूरा इस तरह से आया है और इसका अंदर वाली साइड जो है वो इस तरह से आएगा। बाहर वाली साइड और अंदर वाली साइड कहीं से आपको सिलाई नहीं दिखेगी, कुछ नहीं दिखेगा, बिल्कुल एकदम बाहर से भी फिनिशिंग के साथ और अंदर से भी फिनिशिंग के साथ ये जो स्लीव्स का डिज़ाइन है ये बनता है। तो चलिए अभी दूसरी वाली जो स्लीव है उसके ऊपर सेम यही डिज़ाइन बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से ये मैंने कपड़ा रख दिया है, जो स्लीव्स है इसको सीधी कर लिया है और अभी जो तिकोनी शेप में मैंने ये पीसेस कट किए हैं इनको हम रखते जाएंगे और इनको पूरा सिलाई करेंगे। तो आधा आधा इंच आगे की ओर कपड़े को छोड़ देना है। ये देखिए इतना सा कपड़ा मैंने आगे की ओर छोड़ा है और पीछे की ओर ये सारे तिकोनी शेप में इनको अटैच कर लेंगे। तो आगे वाला ये जो कपड़ा है ये फोल्ड होगा बाद में, इसी की वजह से जो स्टिचिंग कहीं आपको दिखेगी नहीं, बहुत फिनिशिंग के साथ ये डिज़ाइन बनेगा। अब ये देखिए जितने भी ये तिकोनी मैंने पीसेस कट किए थे कपड़े के, इन सबको मैंने अटैच कर लिया है। अब जो आगे की ओर आधा इंच कपड़ा छोड़ा था उसको हम इस तरह से अंदर की ओर फोल्ड करके पूरा स्टिच कर लेंगे। तो इसको ये तिकोनी शेप कपड़े के ऊपर ही, जो तिकोनी शेप में ये हमने बनाए हैं इसके ऊपर ही फोल्ड करके स्टिच कर लेना है। ये देखिए इस तरह से। अब ये हमारा सेकंड स्टेप हो गया। थर्ड स्टेप है, इसको हम इस तरह से ओपन कर लेंगे। ये जो डिज़ाइन अंदर की ओर था अब इसको बाहर की ओर कर दिया है हमने और अंदर अंदर से बिल्कुल पास पास से सिलाई कर देंगे।
तो यहाँ पे इसको मैं स्टिच कर कर रही हूँ और करने के बाद ये देखिए आप इसका बाहर का लुक इस तरह से है और अंदर की ओर आप देखेंगे इसमें कोई आपको जो धागे या फिर कुछ भी कपड़ा निकला हुआ कहीं नहीं दिखेगा। तो ये स्लीव हमारी बन के रेडी है, इसकी स्टिचिंग वगैरह कर देते हैं पूरी। और ये फ्रॉक बनाई है मैंने साइड प्लीट्स वाली, तो यहाँ पे फिटिंग की सिलाई पूरी बन के मेरी रेडी हो चुकी है। देखने में जितनी सिंपल लग रही है ना ये स्लीव्स, उतनी ही पहने हुए ये बहुत ही Trendy और एकदम से यूनिक लुक देती हैं। सो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही प्यारी सी ये सिंपल सी एक स्लीव्स का डिज़ाइन है। तो यहाँ पे हमारी ये फ्रॉक जो है वो पूरी बन के रेडी है। इस तरह से साइड प्लेट्स पे मैंने बनाई है। अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।